अलो गाईज, वेलकम टु गुजराज जीके एक्सप्रेस। हुँचु अनिल चोदरी अने आप सर्वे मित्रों नू आपनी बधानी यूटूब चैनल गुजराज जीके एक्सप्रेस मा भाव भरी स्वागत करूशु। आजे चर्चा करवानी चे आपड़े बंधारणनी रिवीजन सीरीज चलू करी रहाज़े अने अंदर प्रथम भाग मुकी रहाज़े शू। ची वाले नी एक्साम हो है एने अंदर महत्वना बनी रेवाज टोपिक साथे तमारी समक्षू आजवर थाईश। आपड़ो प्रथम प्रश्णा शे के भारत मा सर्व प्रथम कंपनी शाषन माटे लिखित बंधारण कया काईदा अंतरगत रजू करवा मावियोतू। प्रश्णा हो शे तमने बदाने आवड़तो शे के भारत मा सर्व प्रथम कंपनी शाषन माटे लिखित बंधारण कया काईदा अंतरगत रजू करवा मावियोतू। तो एनो जवाब शेमित्रो के रेगुलेटिंग एक्ट सत्तर सो ने तोत्तेर। आ काईदो आवड़तो औने आ काईदा अंतरगत सव प्रथम इस्ट इंडिया कंपनी जेयती बराबर इस्ट इंडिया कंपनी ना साषन माटे एक लिखित बंधारण रजू करवा मावियोतू। आ काईदो आपने जवाब माली दो हवे आ काईदा ने आपने डीचेल मा समझवानों से के आ काईदा ने अंदर एक्चुली माँ सूशू जोगवाईयो करवामा आवियेती। बराबर जो ये। रेगिलेटिंग एक्ट 737 ने अंतरगत वाद करिये। तो इस्ट इंडिया कंपनी जेशे एना कारियों ने नियमीत अने नियंतरित करवाने दिश्यामा ब्रिटीश सरकार्द वारा उठावामा आवेला प्रथम पगलो होतू। आपने बदा जानिये शे जो बराबर बदा जानिये शे के आपड़ू सुझे भारत शे बराबर आशे आपड़ू भारत अहीं आगळ इस्विशन 1600 नियंदर एक कंपनी आवे शे बराबर जेनू नाम से इस्ट इंडिया कंपनी जेन उद्देश सव प्रथम अहीं आगळ व्यापार करवा माठे नो अतों पुर्ण अगर एक बिटीश गवर्मेंट पन होये से बराबर शरु आत्मा ब्रिटीश गवर्मेंट कोई हस्तक्षेप करती न थी पन समयां तरे ब्रिटिस गवर्मेंट ए आ इस्ट इंडिया कम्पनी पर कैंक ने कैंक आज से वेवेटी कार्यों करवा माटे नूँ प्रेशर करे से और अनियमं करवा माटे नियंत्रण करवा माटे एक बंधारण नीपण रचना करेशे बराबर तो एक प्रशाष्निक और वईवति कारियो करवा माटे पण East India कंपनीने मजबूर करेशे ए रेगुलेटिंग एक्ट सत्तर सोने तोत्तेर थी करे शे आपड़ एटलू याद राखवानू शे बराबर इस चोट के इस्ट इंडिया कंपनीना कार्यों ने नियमन करवानी दिश्यामा ब्रिटीश सरकार्दवरा उठाव मावेल प्रथम पगलू एटले रेगुलेटिं तो के बई वत याने राजनिती कार्यों कर्वानी माननेता मुणी आधी नियमनतर गत्त बंगानों जे गवरणर हतो एटले के बंगान्नों गवरणर जनरल एक गवरणर जनरल बनेह और ऐनी शहायतामाटे चार कंआट याशंकार जाहरे चार सभ आधक गठाण करवा मावे क्या सबुमिदा, पीट्स अक्टूराइग अधे। तो पहली बात इस्ट इंडिया कंपणी ना कारियों ने नियंत्रीत करवा माटे इंग्लेंड नी ब्रिटीस गवर्मेंटे आएक पहलू पगलू उठावी एमना माटे एक नियमो बनावे एक बंधारण बनावी कि तमारे शू करवानू शू नहीं करवानू बराबर अगल कंपणी न अंदर कारियों करता किटलाक अधी कारियों उपर किटलाक परती बंध मुक्यां कित अमारे भेट नाई लियावानी वराबर आगर जोही है शिया जो घुड़ू बदू शे आयक्ट निये अंदर कंपणी ने आ काइदा थी किटलाक वहिवतीयानी राजनिती कारियों करवानी पड़ माननेता मड़ी कुछ ये सू करशे तो बंगार ना गवर्नर जंद्रल नहीं आ प्टान ले बंगाल प्रांत अंतरगत मुखवा मावय वाकाइदा अंतरगत एटले के मदरास ना जे गवर्नर हता अने मुंबई ना जी गवरणर हता एवे स्वायत न थी राया ए स्वतंत्र न थी राया हे ये RPG वर्न हैस्टिंग plataforma ट्ähänर जी मुंबई गवर्नरों काम करशे बराबर आत्यार सुधी बनने जणा किवा आता स्वतंत्रा आता पण हवे बंगाल ना प्रांत अंत गर्यानों वैवर्ट मुखी नाक्यों बराबर छे बंगाल मा एक सर्वोच नयायलेनी स्थापना करवा मावी 70-704 मा याद राग जो तो सव प्रथम क औलकत्ता खाते सुप्रेम कुटनीस थापना धाई 170-704 मा एक मुख्यनीयादिश राग जो एमां मुख्यनीयादिश तरीके सव प्रथम आ आदलक ना कोण आया था तो क्या पई सर एलीजा इ separates जे आ земलत ना प्रथम मुख्यनीयादिश राग जो एमा मुख्यनीयादिश र क्या हुँ शे के मित्रो एक authenticate source मा बंधार अना यह उपन लखेलो शे के आ कोट नी अंदर जो दिवानी केश चालतो होए और एक केश जो 4,000 रुपिया थी वधूनों होए बराबर 4,000 रुपिया थी वधूनों होए और एक केश नी अंदर आ सुप्रीम कोट जे कोलकत्ना मान इंग्लेंड जाईने पन एना अगेंस्ट आ चुकादाना अगेंस्ट तामें रिट करी शकोश हो बराबर एना अगेंस्ट रिट करी शकोश हो पन तामारो जे केश से 4,000 रुपिया थी वधू हो जो ये बराबर आव जे बुक जे लोको वाच्ता आसे दूर्गा दास पार्टिये व्यक्ति पासे थी एमने भेट लेवा पर प्रतिबंद मुखी नाख के तमें गीब्ट पॉन लाई शको कारण के रिश्वत खोरी बाउज वदी गई थी औने धीरे धीरे कंपनी खोट मा गई रही थी बराबर तो आ काईदाए जे व्यक्ति पासे अधिकारी होता येमने भेट लेवा पर पॉन प्रतिबंद मुखी नाख के औने भारतियों कर्मचारियों ने खान की वेपार पर प प्रतिबंद मुखवा मा आवे आटली चर्चा अपड़े रेगुलेटिंग एक्ट सत्तर सो तो तो तेर अन्तर गत करीश बराबर जोई आगर आ काईदाद द्वारा हजवेक वस्तुज को आवे द्वारों द्वारा बृटिश सरकार नुँ जो रन आपणर ऍीत्स शो द्न वॉम्हत सब्सक्राइब जोड़े सब्सक्राइबज संसद जो तो ब्रे घ्रेअ दो कॉर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जे है था बराबर एक समुह हतो डायरेक्टरों नो एना माध्यम थी कंपनी पर नियंत्रण सशक्त थाई बराबर तो कंपनी ना नियंत्रण क्वोने सशक्त करियों तो ब्रिटिश सरकारे ब्रिटिश सरकारे कौनी पर प्रिसर नाखियू तो जे कौर्ट ओफ डाइरेक्टर हता एमने उपर अने कौर्ट ओफ डाइरेक्टरे कमपनी ना कर्मचारी उपर तो तमामे तबम अधिकारियो ए भारत नी अंदर महिसूली कार्य विधी के भी चाली रही शे, नागरी को बाबत नी अने सैने बाबत नी तमाम जहनकारी ब्रिटीस सरकार ने आप वी आवश्यक बनी गई बराबर आ काईदा थी ब्रिटीस गवर्मेंटे कोल्ट अफ डायरेक्टर ने आदेशापयों और कर्मचारियों द्वारा हवे नियंद्रान सशक्त बनता राजस्व एटले के मैसूली बाबत नी नागरी कोनी कार्य विधी बाबत नी सैन्य लक्षी बाबतो तमामे तमाम बा एक नव प्रश्णा जे टोपिक वाइस धिरे धिरे आगलवा धिरे आयशे बराबर शान्ती थी स्टार्टिंग थी एंडिंग सुधी वीडियो जो बाउज मजा आवशे तामारा घणा बदा कंसेप्ट क्लियर थाई जो शे बराबर जो ये बिजो प्रश्णा जे पीट्स इंडिया एक्ट 1904ी आब आबते निम्नलिकित विधान पर विचार करो जो ये प्रथम से रेगुलेटिंग एक्ट 773 नी खामी दूर करवा माटे आ काईदो पसार करवा मा आवे उतो विधान साचू शे ओके डन साचू शे करण के रेगुलेटिंग एक्ट 773 मा कितली खाम जे दूर करवा माटे आ काईदो पसार करवा मा आवे उतो विधान साच शे बराबर आपनो जवाब सूछे विधान एक और विधान साच शे बराबर चर्चा करिये पीट्स इंडिया एक्ट नी डिटेल मा बराबर आपने आगल ओल्रेडी बात करी थी के भारत ना गवर्नल जनरल नी सहायता माटे एक परिशद नी रचना करवा मा आवे ती है निया परिशद मा चार सब्वे होता रेगुलेटिंग एक्ट 773 अंतर गाता अनि में तमने एमें गिदूतू के आगर जे पीट्स इंडिया ए लग करवा मा आवे बराबर एल्ले के राजकिये कारियोंनों संचालन करवा माटे छस अभ्यनों एक बौड ओफ कंट्रोल बनावा मा आवे तो राजकिये कारियों पौण करतू होतू कौट ओफ डायरेक्टर अज करता आता हाला पड़े बात करी कंपनीना जे मालिकों कही कंपनीना जे डायरेक्टर ओं कही शकाए एज करता ता पन हवे शू करिए तो के भी भानी जी कारियों करशे कोट ओफ डायरेक्टर करशे अनि एक नवा ज मंदडनू निर्मान करिए नवा मंदडनू गठन करिए मंदणू नामसे बौड अफ कंट्रोल ये लेके नियंत्र मंदड ये शू करशे ए नियंत्र मंदड मां छो शब्यों ता ये शब्यों राजकिया कारियों नू संचालन करशे बराबर ये लेके त्यानों वईवत संभाड शे अनि कोट ओफ डायरेक्टर फक्तन ने फक्त व्यपार लक्षी कारियों मां ध्यान आपशे कि तमारे भी राजकिया कारियों मां कोई दखलगीरी करवा नहीं, कोट ओफ डायरेक्टर फक्तन ने फक्त शू करशे भानिजीक कारियों नू संचालन करशे जैरे आ काईदा अंतरगत बौर्ड अफ कारियों नू संचालन करशे तो प्रश्ण पूछाए बौर्ड अफ कंट्रोल वस्थानों प्राराम थयो बराबर कारण के वानिजीक कारियों थाई रहे मिल प्रौक ने ल्जारे न लुँ आपड़े जयांटरण बौर्ड यह केाज्यीक करवां ओविा अव्यू नूतंसल ने बौर्डबण से एने ये वी शक्ति है थी के भारत मा तमाम नागरीक सहिन्य होए के सरकार राजस्वा गती विद्यों नियंत्रण कर शे तमाम प्रकार नहीं गती विद्यों नियंत्रण नी सत्ता आजे बौड अफ कंट्रोल शे एने अपवामा आवे लेती ए आपड़ी ध्यान राखवो रह बराबर चाल जो इए हजु आपड़े अपड़े अपिट सिंडिया एक सत्तर सो चोरेशी ने अंदर ब्या वस्तु जोवाने शे आधिनियम ब्या काराणों थी अमना माटे महत्वा प्रोण हातो एक भारत मा कंपनी ना आधिन छेत्र ने पहली बार ब्रिटिस आधिपत्य हेठणनु क्षेत्र कहवा मा आविव कारण के अवे आलोको राजकी एक शेत्रे पन जबर जच रमवा माड़े दा पॉलेटिकली बराबर आखु राजकारणनु संचालन करवा माटे आखु एड्मिनिस्ट्रेशन वईवट नु सर्चारन करवा माटे एक आखु बोड निर्मान करी नाकियो तु बराबर आखी बोडी तईयर करी नाकिया थी तो एटला माटे भारत मां कम्पनी ना आधिन जे खेत्र तु जे एरिया तो एने पहली बार ब्रिटीस आधिपत्य हेठणनु क्षेत्र कहवा मा आविव आ प्रक्ष्ण जीपेसी मां विधान ब्रिटीस गवर्मेंट डिरेक्ली सासन नती करी दे डिरेक्ली सासन डायरेक्ट सासन क्या रे करशे बराबर अधार सोने 57 विपलाव पशी डायरेक्ट ब्रिटीस गवर्मेंट सासन करशे और त्यारे हाल कम्पनी द्वारा अप्रत्यक्ष्रीते सासन करी रही शे बराबर अपड़े ध्यान राकिश्यू खास चाल जोई है आपड़े आपड़ा माटे हवे नेक्स्ट प्रश्ण जे के चार्टर एक्ट अधारसो ने तीर बाबते नीचे ना विधानों तपासो जोई है चार्टर एक्ट आपणने बदाने खबर शे के अधारसो तीर मा आवे होतो अडारसो तेतरी औने अडारसो तेपण माँ पन आवे होतो बराबर जोई शो अपड़े त्रण हे त्रणनी आज लेक्चर माँ चर्चा करीश्यू बराबर अडार सो तेर ना चार्टार रेक बाबते चर्चा करो तो प्यलो विधान छे कम्पनी नी भारतिय व्यपार पर नी इजारा शाही नो अंत आवेव विधान साचूशे मित्रो बराबर बिजूशे इसाई मिश्नरियों ने भारत मा धर्म प्रचार करवानी अनुमती अपाई आविधान पॉण साचूशे हाँ चार्टार रेक तरदार सो तेर अंतर गत कम्पनी नो जे भारतिय व्यपार पर नो एकाधिकार हतो एनो अंत आवी गयो तो कारण के ब्रिटिस गवर्मेंटे बिजापण व्यपार यो ने हवे पर्मिशन आपी छे के कम्पनी शीवाय तम अंत आवी गयो औने इसाई मिश्णरियो जेता खृष्ची मिश्णरियो ता एमने भारत मा धर्मा प्रचार करवान यहनों मतिया पाई एती आज काईदा अंतर गतावे तीजू जो ये भारतियों ने सिक्षन माटे सरकार एक लाक रुपीया प्रती महिना खर्च आपवान सरकार प्रती वर्ष एक लाख रुपीया आप शे एवो निर्देश करें तो आपना बे विदान साचा शे प्रथम अने द्वीती एतले आपनों जवाब शे एक अने बे बराबर तो आरीते जीपीसी तमने मुझोन करी शके शेए जीपीसी इवन सची वाले पन तमने हवे पेपर जोई तो आपने बदाए खबर शे ने क्यूँ पेपर आतू तो आप रकारे तमने मुझोन करी शेके प्रती वर्ष नी जगे प्रती महीना मुखी दे तो एक एक टोपिक नो एनलेसिस करभू ज़रूरी शे बराबर हवे आपने चर्चा करी आगर चार्टर एक्ट अधारसो तेर ने आपने चर्चा करी बराबर हवे आपने चोथो प्रश्ना जोई ए चोथो प्रश्ना शे के निम्नलिखित कया काईदा थी चीन औने चीन साथे ना वेपार ने इजारा शेही पूरूर्ण करी देवाई ओके चल मित्रो अधारसो तेर नो जे एक्ट अतो अपने हाल चर्चा करी एमा एक वस्तु मारे तमने जणावानी शे के आए एक्ट नी अंदर भारतिय वेपार परने इजारा शाही नो तो अंतावी ग्यो पॉन कम्पनी ने ब्रिटिस गवर्मेंटे ब्या वस्तुनी परमीशा नापी बराबर ब्या वस्तु पर एमनों एक समपुन मैं समाप्याप्याु परने प्राबिया पेदया परने ब्राकर द्राह ने找 घेस्त नापकलि पर Under आले परने लने के लिए मेन जख्या परने फेस संतु था जो हिए व्याँ आपरी प्रशना समझ वानों छै के निमन midnight almond आखए देवाइए identifies mode साथे ना व्यापार नी इजारा शाही पमण पूरुण करी देशे बराबर जोई ये तो काईदों हवे आवे शे चार्टर एक्ट अधार सो ने तेतरिस आ काईदा थी चीन साथे नो जे व्यापार थतो तो एनी इजारा शाही पमण पूरुण करी देवाई बराबर इजारा पहले बाद तो 823 नो जे चार्टारेक्ट रतों अन्तर्गत बंगान नो जे गवर्णर जन्र रतों एने भारत नो गवर्नर जन्रल बनावा मा आवे बराबर पहला शुझ जोहिव आपड़े 703 रेग्विलेटिंग एक्ट मा बंगार नो गवर्नर अतो एने आपड़े गवर्नर जन्रल बनायो अने हवे बंगार नो जे गवर्नर जन्रल अतो एने भारत नो गवर्नर जन्रल बनायो अतली वस्तो आपड़े द्यान राखवी पडशे प्रथम गवर्नार जंद्रल बने बराबर हवे मुंबय ने मदरास ना जे गवर्नार होता यह मने जोड़े थी विधाही का सम्दी शक्ति यो थी वनचीत राखवा मावे अनो मतलब श्यू विधाही का यह टे काईदा की है मतलब के मुंबय ने मदरास ना जे गवर्नार होता यह मने काईदो बनावानी जे शक्ति ये अनो आपवा मावी तो गवर्नार जंद्रल ने आखा भारत ने अंतर विधाही का काईदा धाराकी ये शक्ति ना अशमीत धिकार आपी द्येवा मावे और अटले के अगळ आपने पॉल्डशक शेखस लिला अपसस ब्रम में चर्द खाले को आड़को शोज़ कुलोसे कही भूर्जवां पेदकर मैं है तक इसनल प्रेंट शोज़ेकं पॉलार Morantina जकत बनेंला जे कानूनुचे एने नियामक कानून केवा मा आवए ऑन्होमे लिग 20 Alfred Irk अथवा तो अधिनियम के अवामा आवया, एपन आपने याद राखवू पॉडशे, बरबर, एने एक्ट अथवा तो अधिनियम के अवामा आवया, बरबर, डन, चाल, जो इये, हजू अधार सो तेत्री ने एक्ट नियंदर आतली वस्तु थे येती, कि कम्प्णी ना व्या व्यापारी हको जेशन थी भी लेवाई संपून पड़े उगादकर संपून फड़े तो संपून अगर थे थे खाल मैं थे खाला मैं फड़े लेवाई तो अधार सोने तेतरिस ना चार्टर एक्ट अंतरगत कम्पनी ना संपून व्यापारी हक्को आपणे छिनवी लिदा ब्रिटीश सरकारे और यह कम्पनी ने 20 वस माटे एव क्या वाम आयू कि ताजना ट्रस्टी तरीके भारतनों वैवट करो ताज एटले ब्रिटिश गवर्मेंट एव शमझी लो तमे जिरानी हता त्याना एमना अंतरगत तमे ट्रस्टी तरीके कारिये करो बड़ाबर एक केम तमें कारिये करो बड़ाबर एविस पष्टता कराई तो आम कम्पनी एक व्यापारी संस्था ना रुपमा थी प्रशासने एक संस्था बनी गई बड़ाबर आ काईदा अंतरगत तो याद राग जो शूत हैू अडार सो तेतरी नो जे एक्ट तो ए अंतरगत तमा मीजारा समाप्त करी नाख्या एटले के चीन साथे नो व्यापार परण ना पाड़ दी हवे कम्पनी ना व्यापारी हकोपन शिन्वीली दा अने कम्पनी ने हवे सरकारे शुगितू कि तमे विश्वर्स माटे अमारा अंतरगत ट्रस्टी तरीके कारिये करो ट्रस्टी तरीके वाईवट करो आम तमें व्यापारी कारियों माती शू करी प्रशास्निक संस्था बनवानी आगण वधी रहे औने प्रशास्निक संस्था बनी प्रशास्निक संस्ता बनी बरबर हवे भारतिय काईदाओ अने व्यवस्तित वार्खा मा ढड़ावा माटे काईदा पंचनी पन रचना करवा मा आवी और भारतंपाद 10 प्रथानी नाबूदी पन आ काईदा अन्तरगटत थयी छे आ काईदा में भी जोगवे खरम आवी शेगे आज काईदा अंतर्गत सव प्रथम सिविल सेवकोनी पसंगी माटे खुली प्रतियोगीता नो आयोजन शरू करवानो प्रयास करवा माव याद रागजो प्रतियोगीता थाई न थी प्रतियोगीता यले स्परधात्मक परिक्षा पन थाई न थी खाली प्रयास करवा माव त यू प्रश्न पूछाए के सव प्रफम सिवी सेवकों नी पसंगी माटे स्पर्धात्मक परिक्षानों प्रयास काया काईदा अंतरगत करवा माः मां आवए व तो या दर्णाक्सु ओधारग्षू ओ tenía हो फ्रम प्रफम प्रयास पॉद्धा यू तो जेрахक्षैक 107 परिकषै आयज़न करवानों प्रयास क्यारे थायो तो अड़ार सो तेतरी ना चार्टर एक्ट अंतर गत बराबर हवे आ चार्टर एक्ट में एवू लखेलो तु के बेक कम्पनी नी अंदर कोई भारतियों ने पद लेवो होए कारिया लाई मा यमने रोजगार लेवो होए बराबर त तो याद राख जो जोई ये पांचमों प्रश्नाश आपड़ो के निम्न लिखित कया चार्टर एक्ट थी प्रछम वगत भारत मा स्थानिय प्रतिनी धित्वनों प्रारंब करवा मा आवे वो हतो तो चार्टर एक्ट अढ़ार सो ने तेप पन थी थायो बराबर प्रश्न जो ये चर्चा करिये चार्टर एक्ट अढ़ार सो ने तेपान मा शू जोगवाई है थी प्रथम वार गवनर जन्दरल नी परिश्यद मा विधीक अने प्रसासनिक कार्यों ये अलग करवा मा आवे बराबर चालो हवे ये तमने हूं शमझाओ आपड़े जो ये तु 24.000 एक एक्ट पीटस एक्ट एमां बेवस्तु थे येंती कई क्ई वस्तु थे थी वेपारीकार्यों अने राजनितिक कार्यों येलग कर आता आपड़े बराबर अहीं आगळ वेपारी और आने राजनितिक कार्यों व्यापारी कारियो माटे court of director हता जो अल्रेडी बराबर जे पहला राजनितिक कारियो पन करी रहता पण हवे राजनितिक कारियो करवा माटे board of control नी रचना करी आपड़े बराबर अधार सोने त्यपपनना काईदानी अंदर शुक है तो अहीं आगळ विदिक कारियो विदिक कारियो करवा माटे आब यह कारियो अलग करया तो सत्तर सोने च्वाराशी ती व्यापारी अनि राजनितिक कारियो अलग करया जारे अडार सोने त्यपन थी विदिक अने प्रशाष निके लिए वईवटी कारियो अलग करया ओके डन जो ही है अने अलग करया ने प्रथम ध अलिक्षाव माटे पन थाई है ती औने मैकोले अठ्यक्ष पन हता प्रथम काईदा पंचना ए पन आपने याद राखी शुँँ जे चार्टर एक टाजार सो तेतरी अंतर गत बनावमा आविवत बराबर ओके डन आगल वाद करिए प्रथम वर भारतिये केंद्रिये विदान परिश्यत मां स्थानिय प्रति निधित्वनों प्रारम थेयों स्थानिय प्रति निधित्वनों प्रारम थेयों मतलब के गवणर जन्रल ने परिश्यत अती आमने सहायता माटे एमाँ छ नवा सदश्यों माती चार सदश्य अता ए बंगार, मदरास, मुंबई और आगरा मा प्रश्णयों पूछाए कि भारत मां कया काईदा अंतर्गत सव प्रथम विदान परिशत्म स्थानिय प्रतिन प्रतिन प्रारम थयो तो काईदों कहयो अधार सोने त्यापण चार्टा रेक्ट बराबर अने बी जो याद राकी शू बंगाल मांटे बंगाल नो गवर्नर जन ये भारतना गवर्नर जन रेक्ट सब्सक्राइं आब अब तो आपने बंगाल मां। 273 ना एक्ट मा आपड़े जोईू कि कम्पनी ए सब प्रथम प्रयास करेओ कि बृटिस गवश्वर्मेंट ए सब प्रयास करेओ कम्पनीना कार्योंने नियेंटरित करी शका एक लिखित मंधारन शरूत रजू थाईू त्यार बाद कंपनी ना तमाम करमचारियों ने भेट लेवा, सोगादो लेवा पर प्रतिबन मुकव मा आवेव, एक सुप्रीम कोट ने स्थापना थे, सुप्रीम कोट ना प्रथम ने अधिस सर एलिजा इंपे हता, अब दिया आपड़े चर्चा करी, त्यार बाद आवेश से, सातर सो चारी ने पीट्स एक्ट बराबर, पीट्स एक्ट ने अन्दर वही वर्टी कार abnorm傳 perme, वेपारी कारी आवेव मा hanno, वही वर्बार्डी कार्यों जीजारोल हतों समाप्त करवा मां आवे हो फक्ता ब्याज नाज कारियों कारी येरोगा Everton समाप्त करवा मां आवे हो अने मतलब के भारत मां व्यापार संप्त करते हो न तुंae Speech government कश्था कोही मोखती कारी हो मुखली शक्षा प्रवक्षायां थी यह भूता जया नो Reason त्यार बाच्चु करवामा आविव, तो क्या बै, एक लाख रूपिया प्रती वर्ष सिक्षन माटे सरकार आपशे, एव पन नक्की करवामा आविव, अधारसोने तेत्री नो जे कायदो आविव, यहने अंदर शू ठायू, तो अधारसो तेत्री ना चार्टर एक ने अंद आश प्रदानी नाबूदी थाई, क्यारी थाई, अधारसोने त्यातालिस मा, त्यार बाद आपणे छेल्ले एक्ट जोई, अधारसोने त्यापण नो एवखते गवर्नर जनरल लोड डेलाउसी एता, बराबर, अने एन्दर शू ठोई तो स्थानी ये प्रतिन इधित्वन मजा आई शाने टूंकत समयमा आरी ते डीटेल नी अंदर आपणे मड़ीशू, चर्चा करीशू, ठेंक्यू, जय हिन, जय भारत, ग्लोड ब्लेश यू अल, आपणे टेलीग्रम चैनल जोईन करे रहे जो प्रेडीशेप्त माटे, ठेंक्यू